अब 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 में पंद कर दूआ तो पता चलेगा अब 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 पुलीस वाले बनकर लोगों को धोका देते आए हैं उन्हें लूटते आए हैं जाज साब इस देश में ऐसा कौन सा आदमी है जो चोरी चकारी नहीं करता और रहा पुलीस का सवाल कुछ पुलीस वाले तो ऐसे हैं जो खुद जनता को ही लूटते रहते हैं अब जोर अब इन पे इल्जाम है कि उन्होंने रंजीत सेट को हज़ारों आद्वियों के सामने भरे बाजार में जान से मार डाला यह इल्जाम नहीं सब्सक्राइब इस हकिकत के बहुत गवाँ हो सकते हैं लेकिन उस हकिकत का कोई गवाँ नहीं है जिसकी वज़े से हमने रंजीत सिंग जिसे धरिंदे का खून किया जैसाब रंजीत सेथ हमारे आश्रम की जमीन किसी तरह भी खाली करवाना चाहता था उसने अपने आदमियों को भिजवा क अगर अदालत हमसे सबूत मांगेगी तो हमारे पास कोई सबूत नहीं है मगर हम दावे के साथ कह सकते हैं कि ये काम उस कमीने रंजी सिंग ने ही करवाया था जसाब वो आश्रम हमारी मा है उसमें रहने वाले बच्चे हमारे भाई बेहन उनका दर्द उनकी तरब देखकर हम अपने आप पर काबू नहीं रख सके उन पर किये हुए जुम ने पल भर के लिए हमें जजवादी बना दिया हमने खून नहीं किया जसाब मासूम बच्च इससे जुर्म समझती है तो यह जुर्म किया है हमें और इसकी जो भी सजा देंगे हमें मन्सूब है कि तमाम बाते सुनने के बाद यह अदालत मुल्जिम बल्वीर और अन्वर को उम्र कैद की सजा देती है अरे उस्ताद की जय हो उस्ताद सलाम आप यहां कैसे अरे चाचा आपको भगाने आये हैं आप आये हैं तो भागी जाएंगे अब उस्ताद आये हैं तो भागी जाएंगे भागना और राना परताब की जेल से अरे राना परताब की जेल हो या किसी और की जेल हो यह चार दिन से ज्यादा किसी जेल में रुख ही नहीं सकता ऐसा ही होगा तो फिर लगी एक एक बीड हुआ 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 है कि लोहे की जंजीर में तो शेरों को बांदा जाता है इन मासूम मुझरिमों को नहीं जो बुजदिलों की तरहे रात की अंधिरे में गुना करते हैं और दिन के उजाले में मूच पा लेते हैं जेलर साहब यह आपकी आवास सचमुछी आपकी बहदुरी की निशानी है यह हमारे नाम की दहशत है राना पताब सिंग उस सरहत का नाम है जहां दहशत भी पहुंच कर दम तोड़ो देती है लगता है आपने हमारा रेकार नहीं पढ़ा हम वह तेजाब है जो लोही की सलकों को भी जला कर राख कर देते हैं हमें यहां से भागने से कोई नहीं रोक सकता है अगर तुम भागने के लिए सारा जेल भी कहेगा तो तुम भाग नहीं सकोगे अब हागने की बात कर रहे हैं अगर आप कहें तो हम अकेले नहीं पूरी जेल को साथ मैं लेकर भग जाएं यभ m हाँ के टक्राने से पहाद में शुराख़ नहीं हुआ करते फिर भी हमें तुम्हारा यह अनलास पसंदा या यह हमारा वादारा कि तुम्हें भागने के लिए ऐसा मैदान देंगे, कि तुम भागते भागते ठक जाओगे, लेकिन मैदान खत्म नहीं होगा, और जब नजर उठा कर उपर देखोगे, तो राना परताब सिंग तुम्हारे सामने खानून की मजबूत दिवा की तरह खड़ा होगा, बंद कर दो विने हीलो बल्ली ये तो ऐसा आराम से लेटा है जैसे कंबल पर नहीं चंबल में लेटा सोने दो उसे क्यों यह क्या कर रहा है लॉझ क्यों लॉझ कि देदे लॉझ कि चक्कर क्या है यह कुछ भी हो यह आप उनको क्या आप अपना कंबल लेकर सोजाते हैं चल्व गर्जेन दुलती बहुत जोस्या मारी गोर्ता भी है साला पल्लोर अन्नूपन लाच चलाता है यहाँ, पल्लोर फिर्वण पल्लोर, पल्लोर यहाँ मैं पहाँ जब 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 लोग इस लेख इस लेख राना प्रताप की जेल है यहां के कायदे और कानून तुम्हें मालूं होने चाहिए ब्यानक से भ्यानक मुझ्रबी यहां आकर हमारे कहते ही श्राफत की चादरतान कर सो जाता है जो ऐसा नहीं करता क्या क्या बैए इधर नहीं चलेगा चल फोट फोट ए मोटू ओद बदमाश है तो साल क्या बाला क्या बाला क्या बाला क्या है क्या है क्यों इतना असरा है अरे बोलना एक हीच के दिया तो कि मेरे सामने जेदर साब का चेहरा नजर आ रहा है बड़े रोप से उन्हें का था कि सारी जेल भी तुम्हें भागने को कहेगी फिर भी तुम नहीं भाग सकोगे पहचाना हमें जेलर जेलर राना परताप सहीं वही तुम्हारा पुराना दोस्त तुमसे कहा था ना जान जाओगे मैं खड़ा पाओगे फर्स की एक दीवार बन कर अच्ची रोटी खाते खाते या आज बादि ओकेज्ग वही तुमनल सक्केजरी का अच्ची रोटी आठी CIVHA मत्थ जानना सतुम्हारा जाए हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है हमारे साथ जो भी बत्तमिजी करता उसका यही हाल होता है यहां से मैंने तुम्हारा ट्रांस्फवर्म में करवा दिया तो मेरा नाम चपर सिंग नहीं थी जाए है तुम सब ठीक तो है आश्र में सब बच्चे अच्छे तो हैंना बच्चे तु ठीक है मगर क्या बात है पारो वो गुंडा थिलग द्धारे आश्रे में आकर गुंडा कर्धि कर रहा था, कह रहे था अगर दो तिन दिन में आश्रम खाली नहीं किया तो बच्चों को धका देकर बाहर निकाल देगा अगर किसी ने आश्रम की तरफ आख भी उठाई तो उसका भी अशरवही होगा जो रंजीत सेट का हुआ था फिर भी ना जाने मझे क्यों डर सा लग रहा है घपराओ मत इससे पहले कि वह वहां पहुंचे हम वहां पहुंच जाएंगे ए बंदुक है यार बंदुक नमस्ते सर तुम दोनों यहां सर वो तू बोलना यार कि मैं रही में करना चाहते है कि अ कि काहो क्या कहना है सर भी तुनों को चार दिन की चुटि चाहिए कि तुम्हें चार दिन की चुटि चाहिए कुछ गज़ बोल दिया क्या गलत ही बोलता है सर हमें पता चला है कि हमारे अनाथ आश्रम के बच्चों की जिंदगी खत्रे में इसलिए हमारे भार जाना बहुत जरूरी है ये जेल है किसी कॉलेज का हॉस्टल नहीं जब चाह वार्डन से जाने की जाज़त ले ली हम जाते ह है सर लेकिन हम दोनों का जाना बहुत जरूरी है ये खानून के खिलाफ है हम इसकी इजाज़त नहीं दे सकते तो अपने काम की ड्यूटी पर वापस जाओ सर आप हमें अच्छी तरह जानते हैं लेकिन हम आपकी इज़त करते हैं इसलिए आपसे इजाज़त मांगने आए हैं वरना अब तक तो कपके जेल से भाग गए होते हैं तुम दोनों दिल के अच्छे हो इसलिए हमने सुन लिया वरना हमारे सामने ऐसी बात करना तो दूर स सर आप हमारे जज़बा समझें के कोशिश कीजिए आश्रम के बच्चे हमारी जिंदगी है हमारा सब कुछ है अगर उन्हें कुछ हो या तो हम दोनों जीतेजी मर चाहेंगे हम पर भरोसा कीजिए सर हम आपके साथ विश्वास का हत नहीं करेंगे देखो हम तुम्हें ना आप हाश्रम के बच्चों की हिफाज़त का सवाल हम उनकी हिफाज़त का वादा करते हैं तुम्हारा दिमाग तो नहीं खराब हो गया यह लिए से सिग्रेट मांगते हो इसमें दिमाग खराब होने की क्या बात है तुम कौन साथ तुम्हारी कमय का सिग्रेट पी रहे हो सब रिश्वत कमाल है ना मिल बांट कर क्यों ठीक है ना किसी ना आगे बढ़ने की कोशिश की तो इसकी खोबने उड़ा दूगा अब आप महरवानी करके अपनी जीप की तरफ चलने का कश्च करेंगे चलिए क्या बल्वीन और अनवर जेल से बाग गये अच्छा जेलर राना प्रताफ राना प्रताफ वो राना प्रताफ जिसकी इजादत के बगएर उसकी जेल से हवा भी नहीं गुजर सकती आज उसकी जेल से एक साथ दो कैदी भाग गए ये खबर हम तक पहुंच चुकी है वो भागे नहीं है जेलर बलके तुम ने उन्हें भगा दिया है हम पर ये अल्जाम लगाने से पहले बुरा लग गया उस दिन हमें भी बहुत बुरा लगा था जब आप हमारे घर आये थे हम पर एक छूटा और बेबुनियाद इल्जाम लगाने उस इल्जाम की एक मजबूत बुनियाद है जिस दिन तिलक धारी की जबान पुलीस ने खुलवा दी जो के वो जरूर खुलवाएगी उस दिन उस इल्जाम की सच्चाई आपके सामने आ जाएगी और काइंड इन्फरमेशन जिलर साब तिलक धारी को हमने पुलिस लॉक अप से जमानत पर छुडवा लिया हाँ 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 वो तो जब हम चाहेंगे पुलीस उसे दोबारा हमारी हरासत में ले आएगी वो तो जब होगा तब होगा फिलहाल उन दो कैदियों को फर उन दो फर्रार कैदियों को हम तलाश करने के बावजूद भी ना ला सके तो तो हम ये वर्दी उतार कर आपके गले में डाल देंगे हमारे जैसा हर अफसर अपने फर्ज को पहचानता है इस तरह जेल से भाग कर आप दोनोंने अच्छा नहीं किया जेलर साब बेचारे क्य आपका मकसद है विवेक को बेगुना साबित करना किसी का खून करना नहीं उसन मानू ठीक है अरी अनबर बदले की आग को भूलकर हमें समझदारी और चालाकी से काम लेना होगा अनबर और बल्मीर जेल से बाग गया हमको मारेगा पर्मिनिस्टर तुमको नहीं चोड़ेगा उल्लू का पठ्था यार शक्ती कैसे कैसे टुच्चे लोगों को तुम मूह लगा लेते हो यार अरे बंडारी लाइला की खातिर लाइला के कुत्ते से भी प्यार करना करता है हमको कुत्ता बोला जी मुठ्व स्वामी को कुत्ता बोला जी तुमको नहीं चोड़ेगा जी तेरको चड़ गई है चल जाए यांसे हमको कुत्ता बोला जी मुठ्व स्वामी को कुत्ता बोला जी तेरको कुत्ता नहीं बोला तु जा यांसे जा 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 कितनी बार बोला तू कुटा नए तू कुटा नए कeking कुटा नहीं तू चल आब पर इस अधी के सारी दौलत हाथ में आजा है तो तो आससे थे सारी दौलत मिष्ज प्या में आदि नहीं प्यारे मुझे मिलेगा शादी मैं करूं सारी जिन्द की निशा का बोज मैं उठाओं और आदी मत भूलो कि निशा के बाप को तुमसे मैंने मिलाया शादी की बाप करने मैं गया उसकी मां के खून का जूटा गवा मैं बना अगर मैं सची गवाही दे दूँ तो नाराज क्यों होते हो प्यारे मैं तो तुम्हें सिर्फ इतना जता रहा हूं कि तुम्हारी जिंदगी में हमारी क्या कीमत है बहुत क्यमत है प्यार है जिंदगी में तुम्हारी गुलामी की तुम्हारी सेवा की क्या मिला गालिया मुद्ट्व स्वामी को कुट्टा बोला हमको कुट्टा बोला कुट्टा मैं नहीं कुट्टा तुमारा दोस्त सक्ति सिंग जी वो सक्ति सिंग चोर फ्राड्ड परिमान तारा पिश्टा का जाएगा ऐसे कैसे खा जाएगा तुमको तुम्हेरा हिस्सा जरूर मिलेगा अयो मालिक बोलता जी नमस्कारम मालिक नमस्कारम टुम्हेरा मालिक ने बेजा जी ? अयो मुरारी, इमिजेट रियक्षम। याद करते है, चलना जी चलना जी पैसा मिलना जी घर बनना जी साधी करना जी फिर चलना जी पहले मालिक के खुणी का पता चलना जी उसके बाद सब कुछ मिल जाएगा जी पता चल गया जी काऊं जी खुणी चकती सिंग खुन काके विवेक को भशा दिया अच्छा विवेक को उसने नहीं तुमने फशाया है तुमको भी मालिक ने बेजा जी मालिक ने नहीं पुलीस डिपार्टमन ने बेजा तुम्हें जेल में बंद करने के लिए अब तुम देखोगे जेल जरूर देखोगे बहां चक्की पीसोगे हंटर पढ़ेंगे तुम्हें अयो कासा बोलता जी हाँ ठीक ही बोलता है जी अंटर पढ़ेंगे जूते पढ़ेंगे साल इस मुट Tenemos愛 कि अमाररा लगी करावी जी जेल तो कभावी नहीं देखा जी मुट도 Joseph Mine से फाइसा हो ना ले चादी हो ना ले गारों ना ले अब जाए करना साथ न मतिन वह न गारль नियुब जो वोले जैंपbers एंबर बंघakah tired अरे मुद्टु स्वामी तुम आव बलो क्या बात है सर मिठाई सर मिठाई किस खुशी में जनम दिन सर अच्छा अच्छा तुमारा जनम दिन है आज मेरे नहीं है आपका दोस्ट शक्ति सिंग का जी खाई खाई शक्ति खुद क्यों नहीं आया है बंडारी यह नेता बंडारी अगर तुम्हें जान प्यारी है तो लड़ों मत खाना शक्ति सिंग ने तुम्हें मारने के लिए उन लड़ों में जहर मिला दिया है कौन बोल रहे हो तुम तुम्हारा एक हमदर्द हालो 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 मुतु स्वामी यह सर यह लड़ो तुम खाऊगे मैं नहीं खाऊंगा सर इसमें जहर है इसलिए नहीं नहीं जी नहीं हाँ सर मोजे माप कर दीजिए सर वह आपका दोस्त सक्ति सिंग ने हमको भेजा जी माप करो नमक हराम गद्दार शक्ती मैंने भी अगर तुझे जेल की चक्की नहीं विस्वाई तो मेरा नाम बेनी प्रसाद बंडारी नहीं करने चाता है करता है हमारी दोलत में थाकत उसे वर्ट दिलवाए अमनों से नेता बनाया नेता हमनों से जमीन से उठाकर आश्मान में पिठा दिया और आज वो हमसे, हमसे टकराना चाहता है, ठाको शक्ति सिंग से टकराना चाहता है, आप सिरफ इशारा करो, अभी इसी वक्त उसके सारे खांदान को एक ही जट्के में खतम कर दूँगा, जुली, ये सर, पंडारी का कल का प्रोग्रम क्या है, सर वो कल पाली कितन के फंक्शन में जाने वाले हैं, फंक्शन में जाएगा साला, फंक्शन में जाएगा माला पैने का, हम बनाएंगे तरको माला, कल उसके गले में ऐसी माला पैनाए जाएगी, जिसके दर बाम होगा, और उस बाम का धमाका, उसकी जिंदगी का आखरी धमाका होगा, लेता पहनी परशाद के दिल्दा आपार लेता पहनी परशाद के दिल्दा हार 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 जोग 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 जो इन दोनों ने सिर्फ मेरी जान ही नहीं बचाई मेरी आखों पर पड़ी हुई पाप की पट्टी को भी हटा दिया है अनार ताश्रम की बरबादी से लेकर निशा की माँ की मौत तत मैं हर जुन में शक्ती सिंग का बराबर कसाती रहा हूँ मैं अपनी हरकतों पर बहुत शर्मिद्दा हूँ जेलर साब मुझे माफ कर दीजे अरे यह आप क्या कर रहे हैं हम तो आपके मामूली से मलाजिम हैं आए मैंने इतने छोटे कर्म की हैं कि साथ जन्मों का पच्ताव भी शायद मुझे माफी ना दिला सके प्राश्चित तो आप अब भी कर सकते हैं बेकसूर और मासूम विविक जो इस वक्त मौत और जिन्दगी के दर्मयान खड़ा है आपके सच्चा बियान देने पर रहा हो सकता है यूर आउनर हमारी भेजुई अर्जी को आपने खबूल किया और हमें डिफेंस की तरफ से खड़े होने की एक स्पेशल इजासत दी उसके दिया अदालत का बहुत बहुत धन्यवाद आप इस मुकदमे के बारे में जो कुछ कहना चाहते हैं उसे अदालत के सामने पेश किजिए ये नौजवान निर्दोश है इसे एक चाल बाज ने खून के जूटे इल्जाम में फसा रखा है आखिर वो एक इनसान है कौन यूर आउनर जिसे राना साहब चाल बाज साबिक करना चाहते हैं यूर आउनर लाइन नंबर दो और कुर्शी नंबर भी दो अब हम अदालत से ये गुदारिश करेंगे के ने विट्निस बॉक्स में आने की तकलीफ दी जाए हां बुलाईए आप निशा को जानते हैं जी हां आपकी उससे मुलाकाते भी होंगी कभी कभी बातचीत भी होगी जी हां कभी कभी आप निशा को अपनी बी बनाना चाहते हैं उसके सवर्गवाजी मा यह चाहती थी उसके पिता जी की भी इच्छा थी इसलिए उन्होंने मुझे निशा का बिजनस पार्टनों बनाया तो फिर निशा की मा का खून कैसे हुआ यह लड़का निशा से चाहत करना चाहता था लेकं निशा की मा इस लड़के के खिलाक थी इसलिए इसने अपने रासे से हटाने के लिए निशा की मा का खून कर दिया यह जूट बोल रहा है सब्सादे कर रहे कर रहें ठोस सबूत ही नहीं बलके चलता फिरता सबूत है हमारे पास जेलर राना प्रताप के बताए हुए सभी इल्जामात सच है यह उनर इन सब का जिम्मेदार है शक्ती सेंग कम दो अपनेर चाहाँछ हाँ एड़ किसंगर धारी थे उल्माद पिले इन आीशाल डहत है जुएश्या कीस जिल्जा इल् है यहाँश्या इछाँ भाघ्व ऌैस्याँवग्ट ंवे बाहत है ले बत दो मुदन से घ्या लगे थेए भाट अ. अजय को अजय को अपूब है प्रहुब जटार। कर wszyscy फिर अगजने दिए LET अगने करना बर्ब टेड़नी быстрuly छरअगन करना करेंका करना प्राइव生मystem प्राइब करेंका ही갈ा थोड़र. फॉड़र. हीज़र. हीज़र, नहीं जुछर इपक्म. हीज़र ay, हीज़र, आव तह रखंगomm. हीज़र, चाहने ही हीज़र. कर दो कर दो कि और दो कर दो 11 उंग 10 खो 6 उंग को 8 उंग Nobel प्रूब करते हैं कर दो कि अ कि अ कि अ जपकता कि अ जब हुआ हुआ है झाल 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 तेरे स्कून से तेरे पापों की भू आ रही है कमीने और सुन इस धर्ती पर पापी पैदा तो होते हैं लेकिन उन पापियों का अंत करने वालों को यह धर्ती मां पहले ही जर्म दे चुकी होती है अर्स्टिम